ये वीडियो क्लासिक 7, 8, 9, 10 क्लस्टर के बच्चों के लिए है जिसमें मैं आप लोगों को CBST की 2011 की सेट 2 की स्टोरी राइटिंग को समझाऊंगी तो आई हो आप लोगी से बहुत अच्छे से समझेंगे और सुनेंगे जो खड़े हो थे नियर पॉन इंधा इवनिंग एक एक तलाब के पास शाम में इवनिंग मतलब शाम उन्होंने देखा और रिफ्लेक्शन ओफ ता मून उन्होंने रिफ्लेक्शन देखी मून की उन्होंने सोचा अब आप गोगो स्टोरी को कम्प्लीट करना है तो सभी बच्चे से भोतियान से सुनेंगे वो मून को देख सके और अपने आपको देख सके तो इस तरह उन्होंने उस तलाब में च्छलांग लगा ली और उन्होंने पाया जो मून था वो जगमगा रहा था वेवरिंग यानि जगमगाना इट वोस तू दा मूवमेंट आफ दा स्टेगनेट वाटर ऐसे इसलिये था बच्छों क्योंकि जो पानी की मूवमेंट थी वो हिल रही थी तो इस तरह जो मून की रिफलेक्षन उस पानी पर पल रही थी तो वो काफी हिल रही थी यानि जगमा रही थी हिलने की वजह से Because the villagers sat under the moon क्योंकि जो गाउवाले थे वो तलाब में वो तलाब में एंटर कर गए थे None of the villagers could touch None of the villagers could touch और see the moon तो इनमें से कोई भी गाउवाला ना तो moon को touch कर पाता है और ना देख पाता है All the villagers came out of the moon तो सबी जो गाउवाले होते हैं वो एक एक करके बाहर आ जाते हैं किस में से? पॉंट में से यानि तलाब में से The moral of the story अगर हम इस कहानी का moral देखें तो वो है Is dead, all dead collector Is not gold यानि सबी चमकती चीज़े जो होती हैं वो हमारा लक्षी नहीं होती है तो यानि से स्टोरी कप्डिट होती है आप लोग भी अपने एक साम में moral of the story लिखेंगे ताकि एक सामिनर का एक अच्छा इंप्रेशन आपके लिखी गई राइटिंग पर पड़े